हेलो एवरीवन, आज हम बनाएंगे सिर्फ पाँच मिनट में कच्चे आलू और ब्रेड का नाश्ता। बहुत ही चटपटा, बहुत ही कुरकुरा। इसे बनाना बहुत आसान है। आप इसे बच्चे के लंच बॉक्स में दे सकते हैं, ब्रेकफास्ट में खा सकते हैं, टी टाइम स्नैक है, हल्के फुल्के भूख में ले सकते हैं। ये पाँच मिनट में बन के रेडी हो जाती है। चलिए बनाना शुरू करते हैं फ्रेंड। वीडियो पसंद आए तो एक छोटी सी लाइक ज़रूर दो। उसके लिए पाँच हम स्लाइस ब्रेड के लिए लिए हैं। तो इसके लिए एक बेटर तैयार करेंगे। दो मीडियम साइज़ के आलू को छिलका छिलके कद्दूकस करके इसे अच्छे से वॉश करके पानी से निचोड़ के ले लिए हैं। इसे एक बाउल में डाल देंगे। अब इसी के साथ इसमें अब हम चावल का आटा डालेंगे। तो तीन बड़े चम्मच चावल का आटा डालेंगे। आप इसके जगह मैदा या फिर बेसन भी दे सकते हैं। तो तीन चम्मच चावल का आटा डाल देंगे। दो चम्मच हम कॉर्नफ्लोर डालेंगे। तो कॉर्नफ्लोर से बहुत ही ये नाश्ता कुरकुरा होगा। कुछ फ्लेवरफुल मसाले, आधी छोटी चम्मच अजवाइन, आधी छोटी चम्मच जीरा, एक छोटी चम्मच यहाँ पे चिली फ्लेक्स डालिए। आप मिर्ची पाउडर भी दे सकते हैं। इसी के साथ आधी छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर डालेंगे, आधी छोटी चम्मच गरम मसाला, आधी छोटी चम्मच से भी थोड़ा कम हल्दी पाउडर डालेंगे और एक छोटी चम्मच आमचूर का पाउडर डालेंगे। इससे नाश्ता बहुत ही ज़्यादा चटपटा बनेगा। आप इसके जगह चाट मसाला भी दे सकते हैं। टेस्ट के अनुसार नमक डालेंगे। एक हरी मिर्च को बारीक काट के ले लिए हैं। एक इंच अदरक का टुकड़ा को हम घस के ले लिए हैं कद्दूकस करके। खूब सारे हरे धनिया की पत्ती डालेंगे। अब इसे हम अच्छे से पहले मिक्स कर देंगे ताकि आलू के लच्छे के साथ मसाला भी अच्छे से मिक्स हो जाए। इसमें थोड़ा सा पानी दे के इसे मिक्स करेंगे। तो पहले मिक्स कर ले, उसके बाद फिर से हम इसमें पानी डालेंगे। इसे मीडियम थिकनेस का इसका हम घोल रेडी कर लेंगे, जिसे हम ब्रेड इसमें अच्छे से डिप करवाए। तो देखिए इसका घोल बन के रेडी हो गया है। इसकी थिकनेस आप देख सकते हैं, ना ही ज़्यादा पतला है ना ही ज़्यादा ये गाढ़ा है। तो इसे मीडियम थिकनेस का घोल रेडी कर लिए। हम ब्रेड के स्लाइस लेंगे और इसके हम किनारों को, ब्राउन वाले पार्ट को इस तरीके से हम इसे कट के काट लेंगे। तो इसके किनारे को आप फेंके नहीं, इसके ब्रेड क्रम्स बना सकते हैं। तो इसी तरीके से सारे पीसेस को हम कट करके रेडी कर लेंगे। तो सारे पीसेस को इसी तरीके से कट कर लेंगे, किनारा को हटा लेंगे। तो देखिए सारे पीसेस को कट करके रेडी कर लिए हैं। तो चलिए नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए हम गैस ऑन करके ऑयल गरम कर लिए हैं। तो इसे एक बार मिक्स करेंगे। तो एक मिक्स करके इसके बाद जो ब्रेड के पीसेस है इसे लेंगे, इसमें हम अच्छे से डिप करेंगे। आप चाहे तो चम्मच से भी कर सकते हैं, मैं यहाँ पे हाथों से कर रही हूँ। तो आपको जैसे आसानी हो उस तरीके से इसे डिप करके इसे अच्छे से डिप कर देंगे। अब हम एकदम गर्मा गर्म ऑयल में इसे डाल के फ्राई कर लेंगे। तो गैस का फ्लेम एकदम हाई रखिएगा, हाई फ्लेम पे ही ये नाश्ता जो है फ्राई करेंगे तो नाश्ता एकदम क्रिस्पी बनेगा। तो हाई फ्लेम पे इसे अलटते पलटते हुए हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो ये दो मिनट में ही ये जो है फ्राई होकर रेडी हो जाता है। तो बहुत ही जल्दी ये नाश्ता बन के रेडी हो जाता है। तो इसे पलट दिए इसी तरीके से दोनों तरफ से अच्छे से क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। ये नाश्ता की एक ख़ास बात है कि बहुत ही ज़्यादा ये कुरकुरा बनता है, बहुत ही ज़्यादा ये चटपटा बनता है।
और पाँच मिनट में बन के रेडी हो जाता है। देख सकते हैं दोनों तरफ़ से अच्छे से सिक गया है तो इसे अब हम निकाल लेंगे। तो आप ये नाश्ता की रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा डंपिंग लगता है और इसे बनाना भी कितना आसान है देख सकते हैं। तो इसी तरीके से सारे पीसेस को निकाल लेंगे और बाकी के जो भी ब्रेड के पीसेस बचे हैं उसे भी हम फ्राई कर लेंगे। तो गैस के हाई फ्लेम पे फ्राई कीजिएगा तो बहुत ही ज़्यादा ये कुरकुरा और बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी बनेगा। तो इसी तरीके से हम दोनों बैचेस को फ्राई कर लिए हैं, देख सकते हैं। तो आप भी ये नाश्ता की रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें, देखने से पता चलता है कि नाश्ता हमारा कितना ज़्यादा टेस्टी और डंपिंग बना है। तो इसे मैं टमाटर केचप के साथ सर्व करें, आप अपने मनपसंद चटनी के साथ इसे सर्व कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट और बहुत ही ज़्यादा ये डंपिंग लगता है, तो बच्चे भी इसे बहुत ही चाव से खाएँगे। बच्चे के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं, हल्की फुल्की भूख में ले सकते हैं, टी टाइम में स्नैक है। आप ये नाश्ता की रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें, देख सकते हो ऊपर से एकदम क्रिस्पी, अंदर से एकदम सॉफ्ट नाश्ता है, बहुत ही ज़्यादा लाजवाब। तो आप भी ये रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। फ्रेंड, वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। मेरी वीडियो कैसी लगे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। तो फिर मिलती हूँ एक मज़ेदार रेसिपी के साथ। Take care, bye bye.